पीपक पीपक यह दो जिन्दा है इसा फॉरूम रही गाटी मेटाल का स्पिताल ले चलो मैं दी तुम लोगों से कोई दुश्मनी नहीं इसलिए एक मिनिट के अंदर चार दिवारी के बाहर चले जाओ वर्ना अपनी मौत के सिम्मेदार तुम लोगों खूद हो गए करें स्धुश् स्वा इसा. वैसे विवाएंगा वाल गार यार बस्टाइब अबाराएंगा कर दो कि पार अ कि पार आप कि अ कि अ ऑ्र हो कि कि है akukan कि बशु को Timothy eer हुँ को नह अ अ प्ष कर दो कर दो नजब हुआ है हुआ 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 हुआ! हुआ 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 हु इसलिए हमारा government का तरफ से ये छोटा सा इनाम पाच लाग डॉलर्स थांक्यू बड मिस्टर ट्रिकाल एक बात का ख्याल रहे हमारा country का नाम नहीं आना चाहिए नहीं तो दोनों country के बीज का relation खराब हो जाएगा फिकर ना करो मिस्टर ली तिरकाल ने कच्छी गोलियां नहीं खेली हैं ना तुम्हारा नाम आएगा ना हमारा हम हमेशे अपना इल्जाम दूसरों पर लगा देते हैं बेचारा विजय श्री वास्तर सब्सक्राइब दूसरों सब्सक्राइब दूसरों मुझरम विजय शिर्वास्तों सजा पांच साल गुनाह मा बाप और भाई का कट्र चलो भाई यह रही तुम्हारी खोली चलो प्रिकाल सेट विजय श्री वास्तव को तो रास्ते से हटा दिया अब हीरा लाल का भी कुछ कीजिये वो जेल से जल्दी ही चूटने वाला है रुम्हारी गुनाह कर दो एас फेलिए रही तुम गुटने ओदे वाला है भाई बंगाने पांच सोगी वाला है प्रोल्मनाई गांच सब्सक्तवारी काला है एप एप एग चलो तो आठागा पके ऑल्लवाए लेट करेब उस तरह तेज करके लाता हम पेपर्स कहां है हिरालाल खोन निकलाया कौन हो तुम खोनी पहुत सारे खुन क्या हूं और आप तेरी बारी है बोल बैक कहां है उठा तो तुझे दुनिया से उठा दूगा समझा बैक कहां है यह रास्तों तुम्हारे बाप नहीं उगलवा सके तुम तो उनकी नाचाए सौ झा किए है तुम्हारे झालुड़ यह रार है प्स pierws mover किप्णा कुछनिया से और बैक कॢशा है भाहला सकतित निकली स्बचला दरे दोलो तुम्हारे का पाल दुवतिक न solutions को लिच्ट समझाए स्टे प्स्तेरिक को मिसद़ते दियर से लिए कर दो. हु! ह gotta be you. अंग. हुआ. वुआ. रघुँ. राध. पॉपफा बॉप ये बॉप झाल ठाल झाल कर दो न है महलई घड़ुक हुआ। कर दो कर दो कर दो हो खो वोड़ ली ड्टीर नदिब लिड़ एकाँ अगाँ एड़ पार शार शार वार बस्क्टर कर्दर विजय तुमसे कोई मिलने आया है मेरा नाम यश्वन देश्मुख है मैं शेहर के उस एरिये का इंचार्ज हूँ जहां कभी तुम्हारा घर था तुम्हारे माबाप थे एक चोटा सा भाई था एक खुबसुरत से जिन्दगी थी मुझे यहां किसलिए बुलाए गया है हमें अपना दोस समझो जानते हैं मैं किस जर्म की सजा काट रहा हूँ जानता हूँ और तजर्बे के साथ ये भी कह सकता हूँ कि जिस जर्म की सजा तुम काट रहे हो वो तुमने किया नहीं है तुम्हें फसाया गया है इस हमदर्दे की बजा गुंडागर्दी, प्रोस्टिटूशन, ये सब तो आम बात थी, लेकिन लोग अब नए नए धंदों से अमीर बन रहे हैं, और वो है आरडी एक्स, वाम ब्लास, या दूसरे लफजों में जिसे हम मौत का कारोबार कहते हैं, ये कारोबार इस मुलके नौजवानों की नसों म में फैलाने वाला एक ही आदमी है, जिसे हम टॉन के नाम से जानते हैं, जब जानते हैं तो उसे गिरफतार करके सजा दिलवाईए, मुझे ये सब बता कर क्या फैदा, टॉन को गिरफतार करना इतना असान काम नहीं है, जितना तुम समझ रहे हो, कानून और अदालत रोज जो इसकी चौकट पर सलाम करने जाते हैं, आइसी, तो बैठे रहे हाद पे हाद रखकर, मनने दीजे देश के नौजवान को, देश के नौजवान बच सकते हैं, अगर तुम हमारी मदद करो तो, मैं, मैं क्या कर सकता हूँ, तुम चाहो तो ये डॉन, घुटनों के बल चल कर, हमारे पास अपनी जिंदगी की भीक मांगने आ सकता है, वो कैसे, जिस तरह लोहा लोहे को काड़ता है, हम भी उसी के हत्यार से उसे मारेंगे, मैं समझा नहीं, डॉन को पैसों से ज़्यादा अगर किसी चीज से प्यार है, तो वो है उसका एक लोता बेटा, अगर हम किसी तरह से उसके बेटे को किडनाप कर लें, तो हम डॉन को उसके गुना कुबूल करने पर मजबूर कर सकते हैं, शाबाश, तो अब पुलिस वाले गुंडों का काम करेंगे, ये काम पुलिस नही करेंगे, तुम करोगे, किसी को कानो कान ख़वर नहीं होगी, कि कब एक कैदी जेल से निकला, डॉन के बेटे को किडनाप किया, और पुलिस के हवाले कर दिया, ये गलत फेमी आपको कैसे हुई, कि ये गुनाह मैं करूँगा, ये गुनाह, तुम्हारे उस गुनाह के आदेगा, जो तुमने कभी किया ही नहीं है, दिखो जे, अगर तुम पुलिस का साथ दोगे, तो हम तुम्हारी बाकी की सजा भी माफ करवा देंगे, इस तस्वीर को देखो, ये ये डॉन का बेटा, जो तुम्हारे लिए नई जिन्दगी का दरवाजा खोल सकता है, जल्दी, राशर रुदारो, जल्दी, राशर रुदारो, जल्दी, जल्दी, लिकरो, आहां, ले जा रहे, बहुत भारी है वाडन साब, कर दो दिन्दगाओ, जल्दी, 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 लिकरो, जल्दी, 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 बहुत भारी है, झाल झाल राइवर, गड़ी लिजाओ सुको क्यों, सारा सामान उतर गया? उतर गया साप जा, लेड़ा मा, मेरे कपड़े जल्दीजे निकाल दे बेटा, तु खुद ही निकाल ले मैं खाना बढा रहे हूँ जी कह मा मा तुने मेरी टीशर्ट क्यों पहन रखी है यह मेरी है जल उतर जल उतर इसको तुम्हारी हिज़त मेरे हाथ में अचा अब उतर मुझे ऑफिस जाना है जर और प्यार तेरी प्रेश करो राजु जी महरबानी करके आप अपनी एटीशर्ट मुझे उधार देंगे यह लीज़े थैंक्यू जाजु बेटा जरा नीचे आना आया पितागी अरे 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 एसी जा रहा है जिस क्योंचे जाओं कपड़े पहन कर कपड़े तो सब पहनते है मुझे लाइफ में थोड़ा चेंड चाहिए चेंड अरे मा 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 तुम कहां उसके पिछे भाग रही हो वह कहां तुमारे हाथ आने वाला है नाश्ता लगा मुझे आफिस जाना है कभी नहीं सुद रहेगा पिटा जी यह रहे वह लेका आपके 5 रुपर पच्छता पता है अचा पिटा जी मैं चलता हूँ अरे वेजय बेटा लोटते आफ मेरा दूसरा चश्मा लेते आना नंबर बदल गया ना इसलिए पता ही नहीं चलता है कि सौ का नोट है या दसका नोट है अचा पिटा जी यह लीजे सौ का नोट जा चुटा दे दी यह यह सौ का नोट है के दसका पिटा जी अभी तो आप पता नहीं चलता कि कितने का नोट है लेकिन हमें तुम्हारी आउकाद का तो पता है क्योंकि तुम्हार पास सौ का नोट हो इनी सकता अच्छा पेदा जी मैं चाहिए अच्छा बेटे ट्रॉक रोको आज तसरे तीन ट्रॉक जाने वाले थे यह 5 टक किसकी मर्जि सेORD रहे हुए सेठ्ट ठीकाल की मर्जिसे मिस्टर पंडे यह फैक्टरि ठीकाल सेड्टकी ज़रूर है लेकिन यहां से गुला बरुद बगर्मरी मर्जी के बाहर नहीं जा सकता क्यूंके भारत सरकार की तरफ से यहां करने के वान मैं हूँ तुम मिडल क्लास के लोग सरकार को हर वक्त सर पर सवार क्यों रखते हूं यह लो और अपनी सरकार खुद बनो इसे पुलिस कावाले कर दो पुलिस कावर काते के लिए दूसर पुछ दे पर आदेश्वान आज शालेश देद मिज़न न अगनार दो शालेश तुरेश भुछश़ दूसर दिखाया इस नियुक्त से रख़ते अधर ख़ते हैं शाब आश। पैसा कमाना कोई बुरी बात नहीं लेकिन अपनी मा को बेच कर कमाना बहुत बुरी बात है कार्ड्स इस लाश को उठा कर पुलीस के हवाले कर दो और याद रखो आज के बाद फैक्टरी के बाहर कोई सामान विजय साहब की जाज़त के बगार नहीं जाएगा जी साहब गुड लग मैं सन सर आपने अपने अपने पुराने साथी पांडे को मार दिया जब एक घर के जलने से पूरा गाउं बशता हो तो उस घर को जला देना चाहिए वरना याद रखो उस घर के साथ हम तुम भी जल जाएगा सर मैं समझा नहीं इतनी अकल होती तो तुम हमारे ससुर जी की कुर्सी पे बैठे होते और वो तुमारी जगा हाद मांदे खड़े होते सुरी सेर उपरवाला भी अपनी फैक्टरी में ऐसे इंसान कभी-कभी बनाता है जिनको डायाबिटेज, ब्लड प्रेशर, कैंसर के बजाए वफादारी इमानदारी यह तूट जाएंगे मगर जुकेंगे नहीं इसलिए जब तक विजय श्री वास्तो ड्यूटी पर है RDX की सप्लाइ बाहर नहीं जानी चाहिए मा मैं जिम जा रहा हूँ क्यों रहे तेरी पैसे की भूग इतनी बढ़ गई है अभी फैक्टरी से थकारा आया है और फिर चल दिया मा तुम क्या समझते हो के मैं बच्चों को कुंगफु करादे पैसों के लिए सिखाता हूं पे सेल्फ डिफेंस सेल्फ डिफेंस अरे तुम नहीं समझोगी अंग्रेजी में है हां तुम चुप रहो जी पहले तुम मजे ये बता तेरी पूरी जिंदगी तो आज करते हैं गुजरेकि क्या मतलब तरहसल तेरी मां घुमाकर बात कर रहे हैं जलेबी कीतरा तब रापी बता दिजिये न बरपी कीतरा चुप बेटे क्या है कि आजकल तेरी मान से घर का काम काज नहीं होता है न तो एक नौकरा नहीं रख लेते हैं भाया हमें वह वह आली नौकरा नहीं नहीं बगेर पगार वाली नौकरा नहीं है भई सब बहुत हो गया मजग वीजये तू सिधे सिधे सुन ले मुझे एक बहु चाहिए ठीक है चैसे मुझे कोई लड़की मिल जाएगी मैं सिधर तुम्हारे पास उसे बहु बना कर ले आऊँगा कि नहीं देता क्या ए ए रहे हो क्या जिनए अंधा हू अंधे हो तो सब्सक्राइब कर भीग मांगो तुम दोगी क्या भीग ये लोट छुटता हाहा हाहा हा जलाओ जलाओ इस पकड़े पॉक्ठी किया निकालो 50 प्रूपे देखिए ये मेरी गलती नहीं है उस लड़की ने पिछे से ध्यक्ता मारा मारी resultados अब答 Miles की मिरिक लिए पहले ह्टी नहीं है निकालओ हर मात पर यिकिन कर लूँगा vậy पीछे ही पढ़ा हुआ है देखने में तो पुरा नहीं है तो फिर मैं क्यों इससे पीछा चुड़ा रही हूँ ऐसी पिटाई करवाती हूँ कि आज के बाद मेरे अलावा किसी और लड़की को छेड़ेगा ही नहीं हुआ है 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 इसमान मिया तर्टिस को नहीं कर रहे हो वही तो कर रहा हूँ हाथ पैर तो हिला नहीं रहे हो इस काम के लिए हाथ पैर नहीं बलकि कुछ और हिलाना पड़ता है कुछ और हिलना पड़ता है सर लड़की लड़की तुम यहां क्या कर रही हो देखिये दिखाये क्या वही जो आप छुपा रही है मेरा मतलब है एक हुंडा मेरा पीछा कर रहा है क्या आप लोग अपनी बहन की रक्षा नहीं करेंगे देखिये मैडम अगर पूरे हिंदुस्तान की लड़के हमारी बहने बन गई तो हम लग जिन्दगी भर हाई करते रह जाएंगे प्लीज मैं आपके हाथ जोड़ती हूँ मेरी इज़त बचाईए प्लीज ठीक है तुम फिक्र मत करो मजबूर होकर हम तुम्हें अपनी बहन मान ही लेते हैं चलो अधरी यह गुंड़ा नहीं है यह तो अपना यार भीजे है सर आप सर हम समझे को गुंड़ा है प्लीज बहनो यह कोई पिटवा दिया इन्होंने हमसे कहा कि अन्हें कोई गुंड़ा छेड़ रहा है उल्लू के पठ्थों गवर से देखो इसे यह खुद गुंड़ी लगती है इसे कोई क्या छड़ेगा देखिए आम सॉरी मेरा मतलिब यह नहीं मैं तो चाहती आप भल दिन में तुम मेरी टांग के नीचे नहीं आये तो मेरा नाम भी टंगडी कबाब नहीं हाँ लगता है तंदूर बहुत गरम है दो आम लेट ले यह कहां से आ गई मैं क्या करू राम मुझे पुठा मिल गया मिल गया मिम साप यहां गारा बजाना मना है तो फिर तुम क्यों बजा रहे थे यह बाजा ओ मालिक हुना इसलिए फिर काउंटर पर रुकर बैटा है ना गज़ ए राजू मिम सापको बोल दो कि टाइम परस करने के लिए यह बैटना मना है तो भुलिया मिमसाब, क्या चीए आपको, एक ग्लास पानी, यह आपका पानी और यह आपका बिल, शाट रुपए पचास पैसल, एक ग्लास पानी का, यह कोई मामली पानी नहीं है मिमसाब, यह बंबै का पानी है, इसके चक्कर में पानी वाली बाई दिल्ली चली गई थी, ओ, ये बात है, हाँ, ये बात है, तो तुम्हारे होटल में जो खुछ भी है, सब एक-एक प्लेट ले आओ, सब, हाँ, सब, हाँ, सब, सब, खता हूँ, ये लोग, साथ सो चियाती रुपर, पटापफ़ निखालो, अकाउट में लिखलो, अकाउट्स में लिखलो, अकाउट्स, कैसा अकाउंट यहाँ मेरे पती का अकाउंट चलता है बिटिया क्या नाम है तुम्हारे पती का मुझे बता दो तुम्हे लिख लूँ विजेश्रीवास्त वास्त वास्त जी जी यांडे मा! कचा जय को चल जल्दी का खाने का टाइम हो गया बेका निस नुट के सल्डुन कचा रेडलो भाई हैं टेलफोस्त बाद Tou ड़ाद कचा रहा है जरा चल उंस महांदब को उत्को नभी कि दो नाम थाए है हलो कट गया दो अजार दो रूपए किसी बिचारे का रॉंग नंबर लग रहा है बाबु जी यह मुझे किसी बेचारे का नहीं किसी बेचारी का नंबर लगता है चलो खाला काने चलो तुम बिटा बंकर गाना अब फोन आप ही उठाना नंबर भी सही लगेगा और आगमी भी सही मिलेगा तुम बदमाशिन नहीं छोड़ेगा हा लो बजगई आपकी घंची हालो हलो मैं रेखा बोल रही हूं क्या तकलीफ है आपको क्यूं आप हकीम है आप चाहती क्या है तुम्हें अपना बनाना चाहती हूं यह जो आप लोगों को इश्क का बुखार चड़ता है न सिंदगी की सच्चाई से चक्राते ही दो दिन में उतर जाता है मेरे प्यार का बुखार मामूली बुखार नहीं है नियादी बुखार है एक पार चो तो बाकी जब मैं करड़ा लोंगी क्या करड़ा लोगी मिठाई सामने पड़ी है खाने के बजाए मक्या उड़ा रहे हो मैं सड़ी गली मिठाई नहीं खाता मैं सड़ी हूं मैं नहीं लोग कहते हैं I hate you, I love you I adore you Vijay कुछ और लीजे ना बहीं बहुत खालिया है मेरा खाल है क्या वो लड़की को ची वाती वो आगई मेरे बेटी जी ती रहा उस्वान भाई ये तो वड़ी अख्रूर लगती है मुझे बिल्कुल नहीं देनी अम्मा तो तुम्हें कौन सा जमानी है उधर देखो जो पहले से जमान बैठे अरे सक्षान अजाप जब हमारे बेटों को आपके बेटी पसंद है तो पर हमको भी पसंद है अरे ऐसे कैसे पसंद कर ली पहले थोड़ी पूछता तो करने दीजिए अच्छा बेटे तो पूछो अंकल आपसे नहीं इन से आपको हेल्थ क्लब ब्यूटी पार्लर जाना प बिलकुल नहीं फिर आपको आता क्या है पढ़ना घर में सफाई रखना खाना बनाना वक्त पर पापा को दवाई देना वगेरा वगेरा तो भाई वकील साब हमें आपके लड़की पसंद है थाने बाद राजू मिया हम लोग विजय मिया के लिए लड़की पसंद करने किससे मिलना है अरे चा करता है यार यह हमारे सुपरवजर साब के पिता जी है अचा अचा माप कीजेगा साब क्या करें हर आने जाने वाले को चेक करना ही पड़ता है ठीक है भाई तुम अपने ड्यूटी निभाव आई ऑगाव बिटा तुम यही रोको मैं विजय के दोस्तों को काड़ बाटके आता है यहाँ लुक अथ दिस आहा विद देलिसकोप यहाँ दिस वेरी हैंडी फर लेडिस मिस्टर च्रिखाल हमको समाज में नहीं आया कावमें का परोट उसका बंदोग तुम हमको कैसा सप्लाई करता है जिस तरह हम तुम्हें गॉर्मेंट का गुलाबारू सप्लाई करते हैं और यह नहीं पूछते के तुम इसका क्या करते करता है जैसे तुम एक रूपिय का माल चार रूप्य में देता है हम चार रूपी कोई माल एक्ष्ट्मिस्ट लोग को 10 रूप्य में देता है जान जिस तरह हम रुपया कमा रहे हैं, उसी तरह तुम भी कमाओ, लेकिन हमारे घर में जाकने की कोशिश मत करो सब्सक्राइब करता है ससुर जी, इनके पेट में ज्यादा दर्द हो रहा है, बताई दिजिए वरना या अपनी पेंट गंदी कर देगा क्या भूला तुम? चोर-चोर मोसरा भाई बीजय बेट थी देखा जो रूपने तर्वादा था जा रहे हो साम, आपको चेक करना पड़े पिता जी डर मत बेटा, इनका काम है अचा करना, डर मत खुशन तर्या भाई, अगर तलाशी लेनी तो आप ले लेते हैं इस कुत्ते की क्या जूरती? साहब, इनसान हमें तो धोखा दे सकता है इन कुत्तों को नहीं अगर आपके जिस्म से बारूत कीबू आ जाती तो यह आपको फाड़ कर खा जाती तो मैं चलो हाजी आव बटा हलो गाण जी साब विजय आया है क्या? उनके पिता जी जरूर आये थे, चले गए साब पिता जी आये थे? जी साब पिता जी साब आपके पिता आपके जी साब पिता जी साब इता जी साब जा सब़ अगर ребut पक्त लगाब कर लेद सेह। लेजित्र थैस कறशी कर से देल लेजित्र. लेजित्र. मजूर योनित इदावार हमारी यूरी माँगे इदावार मजूर यूरी हमारी माँगे हलो क्या जिदा जी क्या कहती है अगा पहुत चो है यहाँ पर आख रख एक मिजे को दो आख रहो तरवा से बन करका थो हलो हलो सबस्राइ रातों बेट करते हैं? बेटार प्रॉमा देदा रातों रातों रातों, थेजना रात! गए हाँ हाँ हलो हलो कड़ गया पर से लगाई है विटा आप तो सिकरी नहीं है चल घर चलते चल ज़िए विजय पेटे लगता है किरे पिजाची किसी मुसिबत में है कहा है वो फैक्टरी गए थे वो कार देने शादी का आचा बड़ देक्टर जी बोलिये चाय मिलेगी नहीं आज होटल बंद है तो फिर पानी पिला दीजे थे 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 मुआ कि जए फैज थे थे मुआ थे थाल दीजे वNers – बाइसम आपका बहल? – आपको अ dön, में decid, आपका रावन मा विचा खाख मा वा खिक बग कई श। भाय, भाय म— म भी पुछ्ट आप दुछ आया हम आया हम आकाहिजे आया हम आया हम जब ये अ दुछ विजय तुम बोलते हैं कियो नहीं विजय विजय मैं तुम्हारे माँ बाप और भाई की जिंदगियां तो आपस नहीं ला सकता लेकिन मैं पूरी कोशिश करूँगा तुम्हें बेगुनाही की सजाना भुकतने पड़ है योरानर ये मुकतमा जूटा है बेबुन्याद है मन गढट है कोई भी बेटा अपनी मां की जान नहीं ले सकता अपने बाप की सांसे नहीं चीन सकता अपने छोटे भाई को कफ़र नहीं पहना सकता यूर अनर हर हाथ से के पीछे कोई सबब होता है कोई वज़ा होती है और यहां तो कोई वज़ा भी नहीं है फिर विजय शिरिवास्तो अपने माँ भाप और भाई का खून क्यों करेगा इसलिए मैं अदालत से दर्खास करता हूं कि मेरे मौकिल के खलाफ सारे इल्जामात व खेनम हो गई मैं उन्हें यह बताना चाहूंगा मेराट कि अदालत में ना तो आसुओं की कीमत है और ना ही जज़बातों की कद्र लेहादा हकीकत को अफसाना बना करना पेश किया जाए हकीकत को हकीकत ही रहने दिया जाए और हकीकत यह है कि जिस बारूत के धेर से तीन ब से लाए गया था जिसके गोदाउन के इंचार्ज और कोई नहीं विजए स्री वास्तों थे क्या अब भी ये बताना पाकी रह गया है कि ये अदमी अपने माँ बाप और भाई की मौत का दिम्विदार है मीलोड अब मैं अदालत के सामने एक ऐसा गवाह पेश करूंगा जो सब की जबान पर ताला लगा देगा मिश्ण तिल्काल आपकी फेक्ट्री से बना बारूद या बारूद से बना बॉम बाहर कहां कहां जाता है?", जहां गौशन की सप्लाई का आरडर होता है 남ुम ये बारूद किसकी निकलाने में बाहर जाता है ? सुपरवाइज़र की सुपरवाइजर के इस मोटन ऐसेक्टरि के सुपरवाइिजर मिस्टर् विजय श्री वास्तो थे लिस पॉइंट शुड बोड़िए मिलाइट ल Éक मिलाड़ बैया वारूत को बहा हो आना जाना मिस्टर्विजय श्रीवास्तो की देखरेक्ट में मैं कोई कड़ी नहीं जोड़ रहा हूं मीलोट बलके कड़ियां खुद बखुद अपने आप जुड़ती चली जा रही है जासाब अगर मुझे फासी पे लटका ना है तो लटका दीजे लेकिन मुझे जूटा इल्जाम मत लगाईए इल्जाम जूटा या सच्चा इसका फैसला करेगी अदालत जिसके सामने ये जाहिर हो गया है कि विजेश श्रीवास्तो आतंकवादियों को बारू सप्लाई किया करता था और यह वो बैक जिसमें वो बारूट च्छिपा कर आतंकवादियों को पहुंचाने वाला था कि वक्त से पहले बारू ठटढ गया एक धमाका हुआ और तीन जिसन्दियों का खेल खत्म हो गया मिली जिस तरह एक चौर का साथी भी चौर होता है उसी तरह टर्रिस्त को बारूद्ट सप्लाई करने वाला भी टर्रिस्ट है मुल्जिम विजे श्रिवास्तव वल्द मुहलाल श्रिवास्तव ये अदालत तुम्हें आतंक वादियों को बारूद सप्लाई करने के जुर्म में मुझरिम करार देते हुए पांच साल सक्त कैद की सजा सुनाती है गल्ट गल्ट सजा सुना मेटे जट सब इस चलती फिरती लाश में उमीद की सासे फूग दी आपने माबाब और भाई की मौत के बाद जिने की चाहती खूदी थी मैंने लेकिन अब जिऊँगा इस इंतेजार में कि ये पांच साल का वाक्त कब गुज़ेगा ताकि उस करिद्ने को ढूंसे कूँ जिसने मेरे माबाब के खूल से मेरा मुगत कर लिखाए कर दो जिसने मेरे माबाब के लिखाए आए अच्छ जा रहा है? किसा जाओ, कपड़े पहन के जा? अपड़े तो सब पहनते हैं, मुझे लाइफ में थोड़ा चेंज चाहिए चेंज? अभी निकाल क्यों मैं तरा चेंज? अरे माहा, तुम कहा है उसके पिछे भाग रही हो? वो कहा हाथ आने वाला है? अरे माहा हैं तरा चेंज अरे माहा हैं बेटी, वक्त ने तो तुम्हें एक सजा देही दी है, फिर तुम खुद को सजा क्यूं देती रहती हो? ताकि उस भगवान से पूछ सकूं कि दुनिया भर के रंजो गम उसने मेरी ही जोली में क्यू डाल दिये आखें खुली तो मा का चहरा देखने को तरस गए और जब कोई इन आखों में बसा तो उसे भी उसने मुझ से छीन कर इन आखों को फिर से सुना कर दिया बेटी, वो देता भी है और छीनता भी है यह उसका निसाम है मैं और बापों की तर तुमसे यह नहीं कहता कि विजय को भूल जाओ मैं तो यह कहता हूँ कि तुम विजय का इंतजार करो लेकिन इंतजार के इन पांत सालों में तुम्हें खुद भी तुछीना होगा बेटी, रात बहुत हो चुकी है चल सोचाओ आओ बेटी विजय विजय तुम्हारे बगए जीना बहुत मुश्किल है क्या तुम जेल से छूट गए नहीं छूट दिया जाओंगा अगर कल के इम्तिहान में खाम्याब हो गया तो कैसा इम्तिहान मेरा इम्तिहान मेरा इम्तिहान क्यों लेंगे तुम्हारे रैडी क्यों नहीं लेंगे अखर मैं उनकी कलॉटी बेटी हूँ जानना चाहेंगे कि जिस लड़की शादी मैं कर रही हूँ वो मुझे खुश रख पाएगा भी कि नहीं मेरी शेकल देखके वो पैचान जाएंगे और नहीं तो क्या फुलीस वाले है वो जिनकी जिन्दगी चोर उचकों को देखते देखते गुजरी हो वो मेरे जैसे शरीफ आदमी को क्या पैचानेंगे आप कितने शरीफ हैं मैं अच्छी तरह से जानती हूँ जो कोड़ा कान। Whenever you mean तोड़ा सा रोमैंज क्या आरे वो कह रही थी दिपकगा या यूव यू तो तो तुम्हें थोम्हें क्या कह तो मैंने भी वह हूँ कह दिया तो ब्दीगर सब्सक्राइभ कर मेरे टूंब कर रहेँ जिस काम को हम और तुम मिलकर कर रहे हैं उसके लिए इससे महफूस जगे और कोई कोई नहीं हो सकती थी क्योंकि यहां ना तो कोई आँख हमें देख सकती है और ना ही कोई कान हमारी बातें सुन सकता है मैंने अपना काम कर दिया उमीद है आप भी अपना वादा जल्दी पूरा करेंगे मैं यश्वन देशमुख बोल रहा हूं हमारा काम हो गया है विजिश श्रिवास्तव यहां से जेल के लिए निकल चुका है बाकी तुम चानते हो तुम्हें क्या करना है यह यह क्या कर रहें आप मैं तो जलार साब की मर्दी से बाहर गया था अगर आपको यकीन नहीं आता तो जलार साब के पूछ लीजिए वो आ रहे है जलार साब जलार साब इन्हें जारा सच्चा ही बता दीजिए बन कर दो इसे हरा उम्हादे मैं तुझे जिन्दा नहीं जालाँ लोगादे नहीं जालाँ मैं तुझे मैं तुझे, मैं च Simmonsote मैं लोगढ ुझे अहाँ, टाहया के हमाराव जेह लग़ है जेह लग़ है着 यहां, Hebrews of God जे अढ ilर जेह 놀ree और जो पास के लग़ है पुष बुष बुष तुन्हें कहा था ना कि तू मेरा खून पियेगा तू तो मेरा खून नहीं पी सका लेकिन मैं तेरा खून जरूर पियूँगा तू में उस कमीने देश्मुक का पिशाप भी पी ले ला जो कनूर की हार में तुझ जिसे कुटे से अपना काम करवा ला है क्या क्या बोरा सुछे पिशाप बिलाएगा है शमशेर सिंग्ग क्यों इतनी गर्मे खा रहे हो शमशेर सिंग्ग वैदों का कहना है के पेशाप पीने से सहत हमेशा अच्छी रहती है क्या हूं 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 यह उत्ते हूं हूं क्यों मौर यह लेग्या यह श्याशोय हूं नहीं प्लीज वल्या वर हूं यश्वनदेशमग आप जानते हैं कि मैं शूर में क्यों आया हूँ। क्योंके सरकार ने आपका ट्रांसफर इस शल में कर दिया। इसलिए। आइजी पर्ताब सिंग का ट्रांसफर कोई और नहीं वो खुद करता है। और मैं शेहर में इसलिए आया हूँ। ताकि उस माई के लाल का पता लगा सुकूं जिसने आई जी परताप सिंगे घर में डाका डालने की हिम्मत की है आपके घर में डाका ये है मेरी बेडी शर्मीला अलो जिसके मंगेतर को दो दिन पहले किर्नाइप कर लिया गया कि आप सब लोग सो रहे थे अगर 48 घंटे के अंदर आप सब लोगों न दीपक को ढूंड नहीं निकाला तो न आप लोगों जिसम पर यह वर्दी रहेगी और ना इस शैर के अंदर को गुंडा यह है दीपक की तस्वीर दीपक हीरा लाल का बेटा जरूर है लेकिन वो आई जी प्रताप सिंग का होने वाला दामाद भी है आई जी ने उसे ढूंडने के लिए एक भी कदम उठाया तो सीधा हम लोगों तक पहुँच जाएगा देशमुक दुश्मन को अकलमन समझना समझदारी की बात है लेकिन उससे बड़ी बेवखूफी की बात है खुद को बेवखूफ समझना लीपक को किड्नेप तो हम किसी मामूली कुट्टे से भी करवा सकते थे लेकिन विजय श्रीवास्तों के इस्तमाल क्यों किया ताकि अगर बात बिगड़ जाए तो विजय श्रीवास्तों पकड़ा जाए हम नहीं अब फिर आई जी परताब सिंग जिस रास्ते पर भी कदम रखेगा उसके मन्जिल होगी विजय श्रीवास्तों तिरकाल नहीं जब तक हिरालाल जेल से बाहर आकर हमें वो पेपर्स नहीं दे था तब तक पुलिस वाले का दामाद मुझरीमों की जेल में ही रहेगा समझे देश्मूग लेकिन आप त्रिकाल को कैसे जानते हैं त्रिकाल हर बदनसीब आदमी का मुकदर है मतलब त्रिकाल जैसा इंसान जिसका दोस्तों से दुश्मनों की क्या दरूरत है मैं भी उन बदनसीबों में से हूँ जिससे दुश्मनों ने नहीं दोस्तों ने मारा है कितना भरोसा था मुझे त्रिकाल पर खैर जाने दो कौन है ये मेरा बेटा है अगर ती बखेरालाल का बेटा है तो कमीने देश्मुक ने जूट क्यूं बोला कि वो ठाउन का बेटा है कितना बेटा है तो जैसे कुछ और हरामी पैदा हो गए तो सारे देश की बहु बेटियां कोठे पर बैठ जाएंगे हरामी हाँ मैं और तों को कश्ट नहीं देता उन्हें प्यार करता हूं जो के नाओ कहो लेकन लेकन मुझे खुश कर दो खुशी तो तुझे अपनी बेहन बीबी को डिसीपी देश्मुक के साथ सुला कर भी होती होगी कि अवाएंगे अवाएंगे दो कर दो नए नए जेलर शम्चेर सिंह, डिसीपिकर आलबास एकेल में और कॉन कॉन है और मुझे नहीं मानू मैं सच कहता हूं मुझे नहीं मानू बताता है यह यह मौत का पहाड तेरे सर पर पठक दूँ नए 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 त्रिकाल ही वो आदमी है जिसने तुम्हारे माँ बाप और भाई को मरवाया वो नहीं चाहता था कि तुम जीते जी इस जेल से बाहर लिकल सको हुइया नहीं यॉट सब सबस्द कर से हैं अ a याנה मगिया फ्य将 कर सजस दो कर लगंछ खस्या कर मगिया तुम्हार को बत्रिकार residue inanहां इशतर और तुम्हार कि हालो बोल रहा हूं विजय श्रीवास्तो जेलर को मार कर जेल से भाग गया है क्या कि देश्मुक साहब आजकल विजय श्रीवास्तो कहा है शमशेर सिंग की जेल में है जहां से सिर्फ उसकी लाशी बाहर आ सकती है वो नहीं यहीं है उल्लू के पठे वो तेरे शेर को गीदड़ की मौत मार कर जेल से फरार हो चुका है यही है वो आदमी जिसने डीपा को किद्नाब किया है वो यही है यहीं है यहीं है वो यहीं है यहाँ हुआ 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 है कि सिग्रेट और शिराप दोनों ही इंसान की चान ले ले दिये लेकिन मैं इन्हें तुम्हारी चान लेने नहीं दूंगा क्यूंकि तुम्हारी जान मैं लूँगा खाना काओ त्रिकाल वक्त वरवात मत करो क्यूंकि तुम्हारे पास वक्त बहुत कम है विजय बेटे तुमने सुना होगा जो बादल गरश्ते हैं वो बरस्ते नहीं बरसूंगा त्रिकाल थोड़ा थोड़ा कर गए लेकिन आज नहीं क्यों आज क्या मा का दूद पीकर नहीं आये हो तो मा के दूद के साथ साथ बाप के खून का भी हिसाब दूँगा त्रिकाल लेकिन पंदरा अगस्त को क्योंकि उस दिन मैं तुझ जैसे देश द्रोही के सीने में अपने देश का तिरंगा गाड़ कर अपनी वतन पर उस्ति का सबूत दूँगा तब तक मेरे डर से हर रोज थोड़ा थोड़ा करके मरोगे जिन्दगी और मौत का खेल उस दिन तक चलता रहेगा जब तक हिरालाल के बेटे की सांसे चलती रहेंगी गुद नाइट विजे पिताजी कहते हैं जहां आज जुआला मुखी है वहाँ उससे पहले मीठे पानी का जील था और फिर मीठे पानी का जील होगा इस वक्त तुम्हारे सीने के अंदर भी एक जौला मुखी है जब तक ये जौला मुखी भटेगा नहीं जब तक अंदर का लावा बहेगा नहीं तुम अंदर ही अंदर इस जौला मुखी की तरह जुलसते रहोगे इसलिए जाओ और अपने सीने के अंदर की दहकती आग को त्रिकाल के खुन से बुझा डालो विजे उस जगे का पता चल गया है जहां से त्रिकाल गयर कानूनी बारूद दूसरे मुलकों में भेशता है तुम पैचान क्या अपने बाप को तुने मेरे खर को बारूद से उड़ाया था ना आज मैं तुछे भी उसी तरह मिटा दूँगा है नहीं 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 आपनो मुझे बाप कर दो प्लीज मुझे बाप कर दो मनने से पहले आखरी सिगरेट पी ले तेरी सांस उस वक तक चलती रहेगी जब तक ये सिगरेट तेरे मुझे जलता रहेगा ये बाप कर दो हुआ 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 है दूसरों की सिंदगी का फैसला क्या करता था ना उसी ठीर को मिठा कर मैंने तेरी कबर खोद दिये है यकिन नहीं आता तो आपने गोडाउन के थमाकों की आवास को सुन हुआ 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 है तिरकाल नाम है मेरा मैंने पूछा आपसे जी बार जाएए इजाज़त लेजिए फिर अंदर आएए एक बहुत पुरानी कहावत है के अपनी गली में कुट्टा भी शेर होता है आप मुझसे कुछ कह रहा है जी नहीं मैं तो कुट्टे से कह रहा था आउट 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 अजी बात भी है मैं आई कमें कमें बैठे यह अंदाज मुझे अच्छा लगा सर कल रात मिस्टर त्रिकाल के गोडाउन को विजेश श्रिवास्तर नाम के एक आदमी ने जला दिया इन्होंने उसका भी कुछ जलाया होगा मिस्टर परता चलाने की जिरुवत नहीं है मैं बहरा नहीं हूँ शुक्र है आप तो बज़के मुझे जलाने वाला आश तक पैदा नहीं हुआ जलाय तो आप भी जाएंगे आपके मरने के बाद मिस्टर परताब सिर्फ मैं यहां आपके घटिया जोग सुनने के लिए नहीं आया हूँ तो आप भी कोई अच्छा सा जोग सुना दीजिए ना जोग नहीं एक हकिकत सुनिए मेरा दामाद यहां मिनिस्टर है अगर 24 घंटे के अंदर आपने विजय स्रीवास्तवा को गिरफतार नहीं किया तो आपकी यह कुर्सी बाकी नहीं रहेगी समझे मिस्टर तरिकार तुम्हारा दामाद अपनी कुर्सी के लिए हर पांच साल के बाद जोली फेलाकर विकारियों की तरह गली-गली बटकता है लेकन यह आई-पि-एस ओफिसर ना किसी के दया का मोहताज है और ना किसी के बाप से डरता है अगर मेरी सिगरिट खतम होने तक तुम खुद इस ओफिस से बाहर नहीं गए तो मैं तुम्हें धक्के मार कर यहां से बाहर निकाल दूँगा कात्रे विजज सिरिवास्तव जेलर को जान से मार कर जेल से फरार हो जाता है और सेट त्रिकाल के गोडाउन को आग लगा देता है क्या वजी हो सकती है इसके पुरानी डुश्वनी लेकिन विजे सिर्वास्तव ये काम 25 फरवरी को भी कर सकता था क्यूंकि 25 फरवरी को नासिक जेल में होने के बजा है वो बंबई शहर में था जा मेरी बेटी की आँखों के सामने उसने दीपा को किडनाप किया था ये कैसे हो सकता है सर हो सकता नहीं यह हुआ है विजे सिर्वास्तव जेल से बहार आता है और वापिस जेल चला जाता है अगर उसे जेल से भागना ही था तो वापिस जेल क्यों गया सर आपने मुझे बुलाया है ये जो कडक वर्दी से अकड़े जा रहे हो न थोड़ी से कलम हिला दी तो आपका ट्रांसफर ये महा नगर से सीधे गंगा नगर हो जाएगा जहां नहीं गंगा बहती है और नहीं गंगा जल मिलता है मेरी गले थी क्या है अब आया उंट पहाड के नीचे विजय श्री वास्तव अब तक गिरफ्तार क्यों नहीं हुआ हमने चारोत तरफ नाका बंदी कर रखी है उसे देखते गिरफ्तार कर लिया जाएगा गिरफ्तार करोगे वो कोई देश का नेता है जो आजादी के लिए लड़ रहा है और आप कहते की गिरफ्तार कर लेंगे अरे देखते ही गोली मार देने का ओर्डर दीजिये समझे यसार अब आप फॉरण जाएए वरना जब तक आप रोड पे पहुंचेगे वह एक अदौर को टपका चुका होगा जाएए यसार इसे जिकाहल के पाल तू कुछते है आप आज नहीं तो काल पुलीस उसे कुट्टे की मौत मारीजे हालो जेल लोगों की आड में छुपकर तुष शेर बन रहा था उनमें से एक और की लाश सोरा फाउंटेन पर पड़िये लाश अगर यकिन नहीं आता तो जाकर अपनी आखों से देख ली मंत्री जी मेरा ट्रांसफर कहीं और करवा दीजिए क्यों यहां पर क्या प्रॉब्लम है वो दरसल मुझे दमे की शिकायत होगी है और समंदर का किनारा मुझे सूट नहीं कर रहा है समंदर का किनारा सूट नहीं कर रहा है या विजय श्रीवास्तों का धमा का सूट नहीं कर रहा है विजे, विजे, कमिना द्यश्मु खजरात को एक म्यूजिक कमपनी के सदाना फंक्चन में चीफ गेस्ट पन के जा रहा है कहाँ, फाइदास हॉल सर आपका फोन हलो, तिरकाल स्पीकिंग, तिरकाल, बचा सकते हो तो बचा लो अपने पालते कुटे देश्मुख को, क्योंकि आज रात का फंक्चन, उसके भाईयों और बहनों, यश्वंत देश्मुख, जिनको सारा शहर शेर के नाम से जानता है मैं उनका तहे दिल से शुक्र गुजार हूँ, कि वो हमारी म्यूजिक कंपनी, आफ़ताब म्यूजिक इंडस्ट्री, यानि कि एस स्रीज के सालाना जलसे में शामिल हुए अब चाहूँगी कि वो खुद अपने बारे में आपको कुछ बताए, यश्वंत देश्मुख, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू, एक्स्क्यूज मी, ये लीजी, जिंदकी पर वो पढ़ते रहे हो, जो त्रिकाल ने लिखा है, आज वो पढ़ो, जो विजे श्रीवास् तुम्हारे गले में जो हार है, उसमें एक बॉम है, हार उतानने की कोशिश नहीं करना, क्यूंकि रिमोट मेरे हाथ में है अगर तुमने इसी वक्त अपने जुर्म का एक बाल नहीं किया, तो बटन दबाते ही, तुम्हारे जिसम के इतने टुकड़े हो जाएंगे, के गिंते गिंते तुम्हारे उलाद की उम्रु गुजर जाएगी श्री मास्तर मिस्टर देशम, प्लीज कम भाईयो और बहनों, दुनिया कहती है कि मैं कानून का एक वफादार सिपाई हूँ, दरहसल हकीकत कुछ और ही है, मैं शेर नहीं, गुत्ता हूँ मैं, पाल तो गुत्ता, एक ऐसा कुट्ता जो जुटी हडिया चाटने के लिए, हमेशा मुज्रमों और तेश, तेश्त्रोईयों का साथ दिता रहा है, उनके सामने तुम हिलाता रहा है, या आप क्या कहना है, वही जो आप लोग नहीं जानते हैं, मैं ही वो आदमी हूँ, जिसने इस मुल्क के अतंकवादियों को बारूर्द बेचा, लोगों के खून से हौली खेली, सुहागनों को बिद्वा बनाया, आसुमों की जान ली, मैं ही वो आदमी हूँ, शेहर में बंफटने से, जितनी भी जाने गई, उसका जिमेदार मैं हूँ, मुझ जैसे कुट्टे को, फूलों का हार नहीं, जूतों का हार पेलाना चाहिए, आए सुझे! को सुझे! को म reden बसुझे! सुझे! सुझे! eler वुण। हर रिएु। पुण kita पुण। मुण। पूर रिएु। गुख हर. ऐाप। कि अो एफ हुआ है तो जो भाजब भाज है जो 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 खज है जो खजए है जो तो जुट को जो आगा हुआ है झाल, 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 झाल. झाल, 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 झाल. झाल, झाल, झाल. झाल, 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 झाल. वार रहा था अब उसे पुलिस वोड़ों की भी जहान नहीं शूरू कर दी इस बात का कोई से वोच में यह जिनाम ने सर्सब्सकंश है कि यश्वन देशमुग का कत्व बिजय सिर्वास्तव में किया है नमश एक Under्दो कुद इस बात का इक्माल kya था कि वो एक पूलिस वाला नहीं कुट्ता था और कुट्ते को मारना इस देश में जुर्म नहीं माना जाता मुझे अफसोस तो इस बात का है कि मैं खुद इस कुट्ते को नहीं मार सका लेकिन बचे हुए कुट्तों को मैं जरूर मारूंगा तुम यहाँ क्यों आई हो? अपने बैटी की जिन्दगी की भीक मांगने क्या हुआ मेरे बेटे को अखर अगर हो जाएगा अगर आपने वा बेघ टरिकाल को नहीं दिया जसे उसकी जिन्दगी बंद है लोटा दिजी ओबेख परना वो हमारे बेटे को मार डालेगा वो ऐसा हर गिज नहीं करेगा उस कसाई का क्या फरोसा कसाई बकरे की जान तब ही लेता है जब उसके हाथ में छुड़ा होता है और त्रिकाल के हाथ में इस वक्त छुड़ा नहीं बलके मेरे हाथ में इसलिए आप सौधा होगा मैं हाई कम इन सर कम इन बोलो कात्र सर आपका शक बिलकुल सही निकला दीपक का बाप मरा नहीं बलकि जिन्दा है और पिछले चादा साल से सेंटर जेल में सजा काट रहा है और कुछ हिरालाल त्रिकाल की ओडिनस फैक्टरी में उसका पार्टनर था और एक इंस्पेक्टर के कत्ल के सिलसले में उसे हुमर कायद की सजा हो गई थी तब तो इस हिरालाल से हमें फौरन मिलना चाहिए चाहिए अब पूर यहां क्यों मेरा यहां अना मना है नहीं सर ऐसी बात नहीं आप फोन कर देते मैं खुद आजीर हो जाता तीवारी चम्चागिरी बंद करो और कुछ काम करो आज इस देश को चम्चों की नहीं तमंचों की जरूरत है समझे जी समझ गया कैदी नंबर दोसो चोदाओं को बलाओ सर वो तो कर रिहा हो गया कि लेकिन उसकी सजा तो 27 तारीक को खतम होने वाली थी सर वो वो तो जबान क्यों लड़ खड़ा रही है तीवारी कहीं जेब जादा तो नहीं भर ली तुमने सर मैंने कुछ नहीं किया हमारे मनिस्टर सापका फोन आए था उसे रिहा कर दिया जाए कल क्या गांधी जनती थी जी गांधी के इस देश में कैसे कैसे हारामी पैदा हो गए है आईए प्रताप सिंग जी आईए या मैं जान सकता हूं कि हिरला नाम के कैईदी को आपने वक्त से पहले क्यों रिहा करवाया उसका चाल चलन बहुत अच्छा था ये खयाल आपको उ उसकी रहे में सिर्फ दो दिन बाकी थे इस महरबानी की वज़ा जान सकता हूं मैं हम मिनिस्टर लोग ऐसा चोटा मोटा काम तो यूही करते रहते हैं काम जुरूर चोटा है मिनिस्टर डीपी सिंग लेकिन खेल बहुत बढ़ा है जो शुरू होता है दीपक सिंग की किड् से और उसके अगली गड़ी मिलती है विजे सिर्वास्तफ का जेल से भागना त्रिकाल का गोडाउन जलाया जाना गोगा की मौत और यश्वन देशमुख का वो बयान जो इसने तमाम जंता के सामने दिया था इसके बीच में मैं कहां से आ गया अगर बीच में आये तो ऐसा पीसुंगा ऐसा पीसुंगा कि तुबारा तुमारी आउलाद भी पॉलिटिक्स में कदम ने रखेगी गोड़े ससूर जी ससूर जी मुझे बचा लीजिए वरना आपकी बेटी विद्वा हो जाएगी कि क्या हुआ दामार जी बताइए तो वजा में का नाड़ा टूट गय इज़त उतरने वाली है अब कोई बात नहीं आज से पतलून पहनना शुरू कर दो वो पतलून भी उतार देगा उसका नाम आई जी प्रताप सिंग है यह अजीव मुल्क है दामाद जी यहां माएं बुजदिल बेटों का नाम भी बहादर रखती है तो तुम प्रताप के नाम से क्यों डरते हों तो फिर जल्दी से पेपर हासिल कीजिए न तुम फिकर मत करो हीरालाल के आते ही उसको और उसके बेटे को हमेशा के लिए सुला दूंगा क्यों आप लोरी गाएंगे क्या नहीं मेरा मतलब है कि जो आदमी ने 15 साल तक जबान नहीं खोली वो आप क् अरे भाई तुम्हें कोई तकलीफ तो नहीं हुई जेल में उसकी तकलीफ को छोड़िये अपनी तकलीफ के बारे में सोची है न एक तकलीफ थी तरिकाल कि तुझ जैसे देश द्रोही की गर्दन मेरे हाथों से बहुत दूर थी गधे हो तुम जो मुझे देश द्रोही कहे हो आरे मुझसे बड़ा देश भग तो तुम्हें पूरे हिंदुस्तान में नहीं मिलेगा सरकार इनको दिल्ली बुला कर बहुत जग की नाम भी देने वाली है दिल्ली में तिहाड जेल भी है जहां एक ही जटके में आदमी की जबान उसके हलक से बाहर निकलाती है तुम काख़ात मेरे हवाले कर दो तुम्हारा बेटा घर पहुंच जाएगा पहले मेरा बेटा इसमें तो कुछ भी नहीं है पहले मेरा बेटा मुझे दे दो त्रिकाल उसके बाद पर दूगा लटका दो इस हराम जादिश्ट ले जाओ बांदो बाप को बेटे के साथ लटका दो जीते जीतो नो मिल सके कम से कम मरने से पहले तो जी बर के देख ले परता जी जाल दो इनके जिसम पर बारूद हिराल बारूद के बाद हम तुम दोनों के जिसम में आग नहीं लगाएंगे बलकि उससे भी खतरनाक सजा देंगे हिराल मैं एक कप काफी साथ मिनट में पीता हूं और इतनी ही देर में मेरे कुटे सतर किलो गोश्ट खा जाते हैं अगर मेरी काफी खत्म करने तक तुमने उन काफ़ात का पता नहीं बताया तो मेरे कुटे तुम्हारी जिसम पर लगी हुई बारूद को सुम्ते तुम्हें भाल कर खा जाएंगे फैसला कर लेना जिन्दगी चाहिए या मौत टीबक मेरी बेटे पिदा जी यह आपने क्या कर दिया मेरी जान बचाने के लिए पिर से आप रहा अपनी जान को खत्र में डाल दिया और कोई रास्सा भी तो नहीं था मेरे बेटे मैं जानता था कि त्रिकाल दोगलापन जरूर करेगा इसलिए मैं पेपर्स नहीं बलके यह लाया हूँ देख वसे एक बार यह रसी खुल जाए उसके बाद यहां से बाहर कैसे जाना आए मैं बाद चीतना जानता फिसके बाद न Orlando जताप बाद जचीतना कि फिसा जबचीता यहाँ पे बाद है में भर से बाद वसे वे वटे लाए व तैनी बाद करेए करvent! करभ पर दो ओहार है? करष리 खुल कर अव्टल करछान कर स이면 भुल comm प्रओज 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 झाल पिताजी, पिताजी, कोई बात ने, बेड़े हमें शहर जल्दी, पच्छाए चलो पिताजी, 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 चारिए, पिताजी, चारिए, पिताजी, उखिये नहीं, पिताजी, अब मैं तेरे साथ नहीं शर्पाओ, नहीं, आपको चलना होगा, आपको चलना ही होगा, क्यों जित कर रहा है, कह दिया ना चाहिए, यहां से, क्यों मेरे साथ तो अपनी जान भी गवाद देना चाहता है, चलाजा मुझे चोड़के जाओ, आपको मात की लकेड़के लग़के बाद एिना चाहता है, आपको मात की जान जादा है क्यों मात की तो व। fiberज़के तान की जहा है झाल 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 मा, दर्वासा कोलिए, मा, जिली दर्वासा कोलिए, मा है राम, अंतिर चली, यह सब क्या हुआ मा, जिली बढ़ी, तुरी काले के लोग हमारे भीचा कर रहे है आई जी साब को फोन आगा आई जी परताब सिंग यहर सर, मैं दीपक बोल रहा हूँ दीपक? काल से बोल रहा हूँ तुम दीपक? सर मैं घर से बोल दीपक फोन मजे दो आजी साब मैं दीपक का बाप हीरालाल बोला हूँ मैं अभी आपके घर पे आता हूँ नहीं आजी साब मेरे पास वास बिलकुल नहीं है मैं अपने बयान देना चाहता हूँ बोलिए त्रिकाल ही वो आदमी है जिससे मेरे बेटे को गिटनेप किया था क्योंकि उसे मालूम था कि मैं जेल से छूटता ही दुनिया को यह बता दूंगा कि वो देश्द्रोई है आजी साब त्रिकाल ही देश का प्रचा हलो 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 आप बोल कुले रहे हलो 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 जोंट वरी ली प्लान के मुताबिक इस साल 15 अगस्त ऐसा मनाया जाएगा के चारों तरफ लाशें ही लाशें होंगा वेरी गुड हमा गौवर्मेंटम को और इनाम देगा अच्छा गुडबाइ अल दे बेस्त सायोनारा अच्छा बंच्छा अंच्छा आशे प्लिस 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 यौलारा अरस्ट और थे क्वार लागा लागा, पूख भागा, पूख सुबता लागा हूँ अर्स इस बस्तट्स तरिकाल सेच, आपके सारे फॉरिनर दोस्तों को पुली से मौत के घाट उतार दिया है साले उल्लू के पथे, शकल तो अच्छी नहीं है, कम से कम ख़बर तो अच्छी लाकर डामाद जी, तुम इस बिचारे को क्यों मार रहे हो वो बाजी खेल चुके, अब बारी हमारी है वाट वाट थीपक, थीपक थीपक यह दो जिंदा है, इसा फॉर्म राइट गाटे मिटाल का स्पताल ले चलो मेरी तुम लोगों से कोई दुश्मनी नहीं इसलिए एक मिनिट के अंदर चार दिवारी के पाहर चले जाओ वरना अपनी मौत के जिम्रदार तुम लोग खुद हो गए हुआ जाओ हाँ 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 कर दोंगा कर दो उचिए सिर्थ नकित सक्टाइ जटें वे इस वार्यांट अजया टो झालोगा प्सक्राइब जब छोगा औरेब से उगा दोगा प्सक्राइब है हुआ है है कि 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 अलahh mo कि अहें। कि अब गुरिब कि कि अब से लुजी मaking मान वाぎ बसका कि भ भाच कि भ बाच झाच पुम लुकस। कि अісर वमढब कि लिए क हीरा Τώρα कि कह बडिवे घयक आँ अब मैं मंतरी मोदे से अगरह करूँगा कि वो आज 15 अगस्त के शुब अफसर पर अपने शुब हाथों से जंडा फेराए मेरा भारत महार यह क्या है और वो रहा तुम्हारा कफन तुने मिनिस्टर की बेज़द किया है बेज़द ही उसकी की जाती है धर पकड़ जिसके को बेज़द हो तेरा मतलब है मेरी कोई जत नहीं है मैं ये जनता का चुना हुआ मिनिस्टर हूँ इन कागजात को उठा कर देख जिसमें साफ साफ लिखा है कि तुम मिनिस्टर नहीं एक बढ़वा है बढ़वा बुला हराम सादे मैं तिरी परदी उतार दूगा ये वर्दी हिंदुस्तान इस प्लिस की है तेरे सर की टोपी नहीं जिसे जब चाहिए तू उतार दे अब पहन इसे और चुपचापचल मेरे साथ इनको हटकली मैं पहनाओंगा आई जी परताब सेंग आई जी परताब सेंग छोड़ दो मेरे दामाद को नहीं तो लाशों के धेर बिछा दूगा कि तेरे सम्मान के लिए मेरे पास इससे अच्छा हार था ही नहीं तो ससुर जी मैं आ रहा हूं जादा भून दो सालों को ना हर जाओ चाहिए तू अभी तक जिन्दा है हाँ मैंने तुझे कहा था ना तरिकाल के पंद्रा अगस तेरी सिंदगी का आखरी दिन होगा कि तुझे को साथ ब्रण के खर भून तुझे की तुझे को जाओ तुझे के यह था तुझे को जाओ प्रण साथेजी तुझे के जिसे तुझे को वपटे दुझे हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ है यह आदालत इस नतीजे पर पहुंची है के विजय शिवास्तों ने उन लोगों की जान ली